ICC T20 World Cup 2024 का फाइनल मुकाबला भारत और साउथ अफरीका के बीच बारबार रोस में खेला गया था इस मुकाबले को भारती टीम ने अपने नाम जरूर कर लिया था हलाकि एक समय साउथ अफरीका इस मैच में काफी अच्छी इस्तिति में था जहाँ पर साउथ अफरीका को पांच ओवर में सिर्फ जीतने के लिए 30 रनी चाहिए थे तो आज के इस वीडियो में जानेंगे कि रोही सर्मा ने एक बड़ा खुलासा करते हुए बताया है और मुझे कुछ भी समझ नहीं आ रहा था कि मैं क्या खुरूं और वहाँ से किस तरीके से टीम इंडियास वर्ड कप को जीत गई ये भी इस वीडियो में जानेंगे इसलिए चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर दबा देना रोहित सर्मा ने ये बोलाए कि अंतिम पांच ओवर में उनका दिमाग काम करना पूरी तरीके से बंद कर चुका था और टीटवन्टी वर्ड कप दोजार चौबिस के महात्पूर पल को लेकर के रोहित सर्मा ने और भी कई बड़े खुलासे किये हैं हर्दिक पंडिया, अर्षदीफ सिंग और जस्परित बुम्रा ने सांदार गेंदबाजी करते हुए अंतिम पांच ओवर में सिर्फ बाइस रन दे करके भारत को बिल्कुल हारे वे मैच में साथ रन से जीत दिला दी थी आपको बता दें कि साउत अफरिका की पारी के फंद्रोवे ओवर में हैंरिक ग्लासेन आक्षर पटेल के ओवर में 24 रन जड़ दिये थे इस ओवर के बाद साउत अफरिका को अन्तिम पांच ओवर में सिर्फ 30 रनों की जरूरत थी और हेन्रिक क्लासन के लावा क्रिस पर डेविड मिलर भी मौजूद थे भारती टीम के कप्तान रोही सर्मा ने ये खुलासा किये कि जलासन आक्रमक बल्ले बाजी कर रहे थे तब उनका दिमाग काम करना पूरी तरीके से बंद कर चुका था हलाकि भारती कप्तान ने कहा कि उन्होंने अपने टीम के साथियों को कूल रहने को कहा और इसके बाट टीम ने जीद भी दर्ज कर लिया रोहिस सर्मा ने दल्लास के एक इवेंट के दोरान का कि हां मैं पूरी तरीके से ब्लैंक हो गया था मुझे कुछ भी नहीं समझ में आ रहा था कि मैं क्या करूँ हलाकि उसमें मेरा पूरा फोकस था कि हम किसी भी तरीके से इस मैच को जीज जाएं और सभी खिलाडियों को सांध रहना बेहस जरूरी था ताकि हम अपनी योजनाओं के तहट खेल सकें जब साउथ अफरीका को अंतिम पांच ओर में 30 रनों की जरूरत थी उसके बाद जिस तरीके से हमने गेंदबाजी की वो सच में कमाल की बात है हमें बस अपने काम पर फोकस करना था और ज़्यादा चीजों के बारे में नहीं सोचना था हम लोगों ने जल्दबाजी नहीं किया और इसी वज़े से टीम ने जीत भी दर्ज कर लिया आपको पता देगी अंती मोवर में साउथ अफरिकों को जीत के लिए 16 रनों की जरूरत थी और हार्दिक पंडे ने पहली गेंड डेविड मिलर का विकेट ले करके इस मैच का रुख पूरी तरीके से भारत की और ला दिया था भारती टीम के कप्तान रोहिस सर्मा अनुभवी बल्लेबाज विराट कोलियर सांदार आल राउंडर रविंद्र जडेजा ने ICC T20 वर्ड कप 2024 के खतम होते ही इंटरनेशनल T20 किर्केट से सन्याज भी ले लिया है विल गाईस किर्केट से रिलेटेड ऐसे इंटरेस्टिंग फैक्ट्स और अपडेट्स को जानने के लिए तथा रियक्सेन वीडियो को देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ज़रूर दबादें किर्केट से रिलेटेड बहुत ही इंटरेस्टिंग वीडियो यहाँ पर आते रहते हैं हम मिलते हैं बहुत ही जल्द एक नए वीडियो के साथ थैंक्यू